Hi guys, welcome back to RR cooking channel. मैं हूँ आपकी होस्ट रूपाली। तो गणेश चतुर्थी पास आ रही है, जिसकी तैयारियाँ आपने घर शुरू कर दी है। तो आज हम बनाएंगे एकदम इंस्टेंट तरीके से गणेश चतुर्थी स्पेशल नारियल और सूजी का ये मोदक। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाने में बिल्कुल 10 मिनट के अंदर ही ये बन जाता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और एक चम्मच यहाँ शुद्ध घी डाल दिया है। घी को मेल्ट होने दीजिए, फिर इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी यानी कि रवा। तो ये जो सूजी है ये आप बारीक या मोटी वाली भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बस इसे हमें रोस्ट करना है अच्छे से। यहाँ घी की मात्रा हमने कम यूज़ की है क्योंकि जैसे ही रवा अच्छे से रोस्ट हो जाएगा, इसमें से खुशबू निकलने लगेगी, तब ये घी अपने आप से छोड़ने लगता है। तो यहाँ करीबन सात से आठ मिनट तक अच्छे से रोस्ट करने के बाद आप खुद ही देख सकेंगे कि ये अच्छे से घी छोड़ने लगा है और ये जो कलर है ये हल्का सा यहाँ बदलने वाला है। जैसे हम हमेशा ही सूजी का हलवा बनाते हैं, बस उसी तरह से आप ध्यान रखें। तो बस इस समय हमें डालना है नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। तो वही नाप यूज़ किया है, यानी कि वही कप से हमें डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर यूज़ करना है। इसे अच्छे से हमें रोस्ट करना है करीबन एक मिनट ही, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये जल सकता है, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। इसके जगह आप फ्रेश नारियल यानी कि गीला नारियल यूज़ कर सकते हैं या फिर काजू की पाउडर बना लें, ये इसमें डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया स्वाद मिलेगा। बस यहाँ एक मिनट हो चुका है और नारियल के साथ सूजी एकदम अच्छे से फूल चुकी है। बस इस समय हमें डालनी है वही कप के नाप से फ्रेश मलाई। मलाई डालने से जो स्वाद है ये दुगना होने वाला है, क्योंकि ये बिल्कुल मावा का स्वाद यह देगी और साथ में इजीली घर में अवेलेबल है, तो बिल्कुल बनाने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो बस इसे फटाफट मिक्स कर दीजिए और जैसे ही ये मेल्ट होती है, आप देख सकते हैं सूजी का जो टेक्सचर है ये टोटली बदल चुका है, यानी इसमें मॉइस्चर आ गया है। हमने यहाँ दूध बिल्कुल यूज़ नहीं किया है फिर भी। तो यहाँ एक और ज़रूरत है, जैसे कि बाइंडिंग एजेंट और मिठास के लिए हम डालेंगे पाउडर शुगर। तो वही कप का नाप है, यानी कि एक ही कप। तो ये मिक्स कर दीजिए और जैसे ही यहाँ शुगर मेल्ट होना स्टार्ट करेगी, ये सारे इंग्रेडिएंट्स यहाँ बाइंडिंग पकड़ लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ आपको और एक बात बतानी है, जैसे कि हमने यहाँ शुगर यूज़ की है, यहाँ मलाई यूज़ की है, सूजी यूज़ की है और नारियल का बुरादा यूज़ किया है। ये सारे एक ही नाप से यूज़ किए हैं, बिल्कुल आसानी से ये आपके घर में अवेलेबल है। और बस 10 मिनट के अंदर यहाँ आप देख सकते हैं ये अच्छे से बाइंडिंग पकड़ चुका है।
बस यहाँ हमें कलर के लिए आप चाहें तो फूड कलर यूज़ करें या फिर इस तरह से मैंने यहाँ डाल दिया है केसर दूध में। तो ये यहाँ डालते समय आप देख सकते हैं जो कलर है केसर का, ये हल्का सा इसे मिल जाएगा। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल दीजिए। और फ्लेवर की अगर बात करें तो यहाँ इलायची पाउडर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन नारियल के बुरादे से फ्लेवर भी हमको यहाँ मिल चुका है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे ढक दीजिए पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद ये सूजी है, ये अच्छे से बाइंडिंग पकड़ चुकी है। ये अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इस तरह से बस प्रेस कर दीजिए और गोला अगर आसान से बन रहा है तो ये परफेक्ट बन चुका है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। फिर यहाँ हम मोल्ड का यूज़ करते हुए मोदक बनाने वाले हैं। तो मेरे पास ये मोल्ड है जिसके दो सेक्शन हैं, इसमें हम भरेंगे ये मिक्सचर। तो मिक्सचर जब हम फिल करेंगे उससे पहले अगर घी से ग्रीस कर दिया जाए तो बढ़िया सा शेप हमें मिलेगा और निकालने समय आसानी होगी। तो गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ ड्राई फ्रूट यूज़ किया है, यानी कि पिस्ता यूज़ किया है, जिसके इस तरह से कट्स कर लिए हैं और ऊपर की तरफ ये रख देना है। अब मिक्सचर डालते हैं। जैसे कि मिक्सचर हम डालेंगे तो बिल्कुल प्रेस करते हुए डालना है, यानी कि दबा दबा के इसे फिल करना है। इस तरह से ये एक तरफ से फिल हो चुका है। अब दूसरी तरफ भी इसी तरह से हमें ये फिल करना है। बहुत ही इजी, इंस्टेंट और एकदम स्वादिष्ट सा मोदक आप यहाँ कुछ मिनटों में ही देख सकते हैं। ये दोनों तरफ से अच्छे से फिल हो चुका है। अब इसे हम क्लोज़ कर देते हैं और जो एक्स्ट्रा मिक्सचर बाहर आ रहा है ये निकाल लें और नीचे से यहाँ और प्रेस करते हुए मिक्सचर दबा कर ही इसे भरना है। तो बस एकदम परफेक्ट सा मोदक यहाँ आप देख लीजिए, ये है रेडी। और इसे पूरा निकाल कर अगर आप देखना चाहें तो इस तरह से ये दिखता है। बस ये जो साइड के किनारों का एक्स्ट्रा है ये यहाँ हम निकाल लेंगे और बढ़िया सा मोदक बस 10 मिनट के अंदर यहाँ हमें मिल जाता है। वैसे मोदक हाथ से भी बहुत ही बढ़िया बनते हैं, जैसे हम पहले बनाते थे। और अगर गार्निशिंग की बात करें तो यहाँ आप और दूसरे तरीके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं जैसे कि ड्राई फ्रूट का पाउडर मैंने बना लिया था, इससे भी बढ़िया सा ये गार्निशिंग हो जाता है। तो ऊपर की तरफ मैंने फिर से एक बार पाउडर डाल दिया है और दोनों तरफ ये फिल हो जाने के बाद हम इसे क्लोज़ कर लेंगे, जैसे कि हमने पहले किया था। बस उसी तरह से ये दूसरा मोदक भी यहाँ फट से बन रहा है। इसे आप देख सकते हैं इस तरह से इसे बिल्कुल प्रेस करते हुए नीचे से तो पहले फिल कर ले और इसे ओपन करेंगे हम। ये बन गया हमारा दूसरा मोदक। इसी तरह से सारे मोदक यहाँ मैं बना लूँगी। तो है ना बहुत ही आसान सी ये modak recipe. तो इस गणेश चतुर्थी के अवसर पर आप इसे ज़रूर बनाएं और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, शेयर्स करें, कमेंट्स करें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, जो कि इसी प्रकार से आपको कुछ अलग सीखने को ज़रूर मिलेगा। तब तक के लिए bye bye, take care.
Please subscribe RR Cooking and press the bell icon for notification of new videos. Thank you.